आईपीओ ने किया था मालामाल, एक्सपर्ट बोले एक हजार चार सौ रुपये पर जाएगा भाव, दाव लगाने पर होगा मुनाफा। Stock to buy. Finance service company Motilal Oswal ने एथनिक वेयर फर्म पर कवरेज शुरू करने के बाद शुक्रवार को वेदांत फैशन, वेदांता फैशन के शेयर फोकस में रहेंगे। ब्रोकरेज के मुताबिक आने वाले दिनों में यह शेयर एक हजार चार सौ रुपये तक जा सकता है। ऐसे में दाव लगाने पर सत्ताईस परसेंट का मुनाफा हो सकता है। बता दें कि बुधवार को यह स्टॉक शून्य दशमलव पाँच पाँच परसेंट बढ़कर एक हजार निन्यानवे दशमलव छह पाँच रुपये पर बंद हुआ। गुरुवार को रामनवमी के चलते मार्केट बंद था। कंपनी के शेयरों का हाल। वेदांत फैशन के शेयरों में एक साल में सत्रह दशमलव सात पाँच फीसदी की बढ़ोतरी हुई है और इस साल की शुरुआत से सत्रह दशमलव दो एक फीसदी की गिरावट आई है। बीएसई पर वेदांत फैशन का मार्केट कैप छब्बीस हजार आठ सौ चवालीस करोड़ रुपए रहा। स्टॉक ने 30 मार्च 2022 को बावन वीक के निचले स्तर आठ सौ अट्ठानवे दशमलव नौ पाँच रुपये और 6 अक्टूबर 2022 को एक हजार पाँच सौ एक रुपये के बावन सप्ताह के हाई पर पहुंच गया। तकनीकी के संदर्भ में वेदांत फैशन स्टॉक का रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स आरएसआई पैंतीस दशमलव दो पर है, जो यह संकेत देता है कि यह न तो ओवरबॉट में ट्रेड कर रहा है और न ही ओवरसोल्ड जोन में। स्टॉक में शून्य दशमलव आठ का बीटा है, जो एक वर्ष में कम अस्थिरता दर्शाता है। वेदांत फैशन का शेयर पाँच दिन, बीस दिन, पचास दिन, एक सौ दिन और दो सौ दिन के मूविंग एवरेज से नीचे कारोबार कर रहा है। क्या है ब्रोकरेज की राय? मोतीलाल ओसवाल ने शेयरों में तेजी के चार प्रमुख कारण गिनाए हैं। ये हैं: एक, डेटा संचालित निर्णय लेने के साथ मजबूत डिजाइन क्षमताएं। दो, तकनीक संचालित सप्लाई चेन और ऑटो रिप्लेनिशमेंट मॉडल। तीन, एक्सक्लूसिव वेंडर सिस्टम। चार, फ्रेंचाइजी आधारित ईबीओ विस्तार ने इसके कारोबार को बढ़ाने और बेहतर मार्जिन हासिल करने में मदद की है। दो हज़ार बाईस में आया था आईपीओ। वेदांत फैशन का आईपीओ पिछले साल आया था। कंपनी के शेयर बीएसई पर अपने आईपीओ प्राइस से आठ दशमलव शून्य आठ परसेंट के प्रीमियम पर लिस्ट हुए थे। इसने बीएसई पर नौ सौ छत्तीस रुपये पर अपनी शुरुआत की थी। एनएसई पर शेयर आईपीओ इश्यू प्राइस से सात दशमलव नौ सात फीसदी ऊपर नौ सौ पैंतीस रुपये पर लिस्ट हुआ। इसका आईपीओ प्राइस आठ सौ छियासठ रुपये था।